तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात कर लेते हैं Greencrest financial services के स्टॉक की। ये स्टॉक भी एक पेनी स्टॉक है दोस्तों, 1.12 रुपीस इसकी करंट मार्केट प्राइस है, लेकिन अब ये स्टॉक जो है वो अपर सर्किट में चल रहा है। लास्ट फाइव डेज़ में देखो अपर सर्किट पे अपर सर्किट लग गए हैं, आज भी अपर सर्किट लग गया है। फाइव डेज़ में 7.69% की रैली इसके चार्ट में दिख रही है। तो वन मंथ में भी देखो 31% की लीनियर ग्रोथ इस स्टॉक में दिख रही है, कहीं पे भी गिरावट नहीं है। तो सिक्स मंथ में देखो ये स्टॉक 62% के हिसाब से बढ़ गया है, जबकि वन ईयर में ये स्टॉक 32% की गिरावट शो कर रहा है। एक लॉन्ग बॉटम फॉर्मेशन के बाद इस स्टॉक में एक रिवर्सल आया है, बुलिश पैटर्न आया है। तो अब इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, बाई, सेल या होल्ड, इस पे आज हम चर्चा कर लेते हैं, इसकी वैल्यूएशंस, फाइनेंशियल्स को समझने की कोशिश कर लेते हैं। तो नए आए हो दोस्तों, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल में दोस्तों हम आपको सही जो है ओपिनियन शेयर करते हैं, डाटा के बेसिस पे, एनालिसिस के बेसिस पे ही ओपिनियन शेयर करते हैं। ऐसे नहीं कहते हैं कि किसी भी स्टॉक में कभी भी जाके निवेश कर लो, Lumpsum investment कर लो, क्योंकि दोस्तों आपने मेहनत से कमाया हुआ पैसा जो है कभी भी किसी स्टॉक में ऐसे ही डालना नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी भी होती है। तो देखो वन ईयर में अभी भी 32% की गिरावट है। यदि किसी स्टॉक को सही वैल्यूएशन पे उठाओगे, सही स्टॉक को उठाओगे, तो फिर आपका पैसा बनेगा। तो यही हमारी आपको राय है कि आपके साथ सही जो डाटा है वो शेयर करें। तो इसलिए आप हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़ जाएं, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और आगे भी अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ हमारे चैनल को जरूर शेयर करें, ताकि हमारे जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी आगे बढ़ें और दोस्तों आपका फीडबैक भी हमें मिलता रहे। सो thanks again दोस्तों, आगे बढ़ लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसकी जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है उसको समझने की कोशिश कर लेते हैं। ये जो जून की रिपोर्ट है, अब हम पहले इसकी जो सितंबर की रिपोर्ट है वो डिटेल में चेक कर लेते हैं। दोस्तों सितंबर क्वार्टर के पहले नंबर समझने की कोशिश कर लेते हैं। यदि इसके सितंबर क्वार्टर के नंबर्स देखें तो कंपनी के नतीजे बहुत ही शानदार रहे हैं। पहले रेवेन्यू का डाटा देख लेते हैं, टोटल सेल्स देख लो 13.43 करोड़ आई है। तो आप देख सकते हो जून के मुकाबले सितंबर में बहुत ही शानदार ग्रोथ आई है और similarly year on year basis पे भी कंपनी के नंबर्स में बहुत ही शानदार ग्रोथ देखने को मिली है। सिमिलरली देखें <clears throat> Profit की बात कर लेते हैं, Profit में किस तरह का ट्रेंड है, तो Profit भी जो है कंपनी का बढ़ता ही दिखाई दे रहा है। तो मतलब कंपनी के नतीजे शानदार रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हो पहले कंपनी का Profit कम हो रहा था, लेकिन लास्ट थ्री क्वार्टर से कंपनी का Profit बढ़ रहा है। तो शानदार रिकवरी यहाँ पे भी देखने को मिली है। सितंबर 23 में कंपनी के नतीजे बहुत ही शानदार रहे हैं। कंपनी का जो Profit है वो बढ़ के 5.52 हो गया है। ये करोड़ में है डाटा दोस्तों। अब इसके नेटवर्थ की बात कर लेते हैं। यदि कंपनी का नेटवर्थ देखें तो वो भी आपको बढ़ता ही दिखाई दे रहा है। तो ये भी एक शानदार ट्रेंड है। स्लोली स्टेडली कंपनी का नेटवर्थ जो है वो लास्ट फाइव ईयर से बढ़ रहा है।
अब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नंबर देखो तो यहाँ पे भी आपको जो है वो <clears throat> एक तरह से अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी देख लो, फाइनेंशियल ईयर 22 के मुकाबले 23 में बढ़ गई है। तो clearly financial report is quite positive, quite strong, quite healthy. मतलब Balance sheet भी इसकी इंप्रूव हो रही है, साथ के साथ कंपनी की जो नेट इनकम है, क्योंकि कंपनी कुछ बिजनेस करती है, वहाँ से कंपनी को कुछ नेट इनकम आती है, वो भी बढ़ रही है। तो कंपनी के assets देख लो, Cash रिजर्व देख लो, वो भी बढ़ रहा है। तो Balance sheet भी स्ट्रांग हो रही है। अब Shareholding पैटर्न देख लेते हैं। रिटेलर के पास 98.78% का स्टेक है, जबकि जो प्रमोटर्स हैं उनके पास 1.25% का स्टेक है। कंपनी का बिजनेस देखें तो दोस्तों कंपनी एनबीएफसी सेक्टर की कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। डिफरेंट टाइप की फाइनेंस एंड investment एक्टिविटीज़ में कंपनी डील करती है। Financing, investing in shares and other securities, government and non government bonds, fixed deposits, commodities and related activities. तो investment सेक्टर में कंपनी का बहुत ही अच्छा बिजनेस है, क्योंकि दोस्तों क्या है <clears throat> आजकल investment सेक्टर की डिमांड बढ़ रही है, क्योंकि हर कोई जो है वो ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है, ज़्यादा returns प्राप्त करना चाहता है। तो इसके लिए जो investment एडवाइजरी कंपनीज़ हैं उनकी डिमांड बढ़ रही है, क्योंकि आपने देखा है पिछले कुछ दिनों से stock market में बहुत ही शानदार ट्रेंड है, बिकॉज इंडिया में डिमांड आउटलुक बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। किसी भी सेक्टर में देख लो डिमांड आउटलुक बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। इकोनॉमिक रिवाइवल देखने को मिल रहा है, जिसके कारण शेयर बाजार भी अच्छी रिकवरी शो कर रहा है, कंपनी के नतीजे सही आ रहे हैं। तो इस तरह की कंडीशन में अब हर कोई जो है वो stock market में निवेश करना चाहता है, तो इसलिए हर कोई जो है अच्छे returns प्राप्त करना चाहता है। गवर्नमेंट जो बैंक्स हैं वहाँ पे कोई इतना अच्छा returns नहीं मिलता है। शेयर्स आप देख सकते हो कि बैंक की जो एफडीज़ है वहाँ पे returns कम हो रही हैं। तो यदि अच्छे returns प्राप्त करने हैं तो आपको जो है पैसा शेयर्स में, फाइनेंस में लगाना होगा, बॉन्ड्स में लगाना होगा। तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों, आप अपना जो है जो कह सकते हो कि पोर्टफोलियो डिवर्सिफाई कर सकते हो। तो ये कंपनी इसी डायरेक्शन में काम करती है, क्योंकि दोस्तों यदि सारा पैसा आप सिक्योरिटीज़ में लगा दोगे, शेयर्स में लगा दोगे, वहाँ पे रिस्क भी रहेगा। तो ये जो कंपनी है डिफरेंट टाइप की इन्वेस्टिंग का काम करती है, फाइनेंसिंग का काम करती है, सिर्फ सिक्योरिटीज़ में ही नहीं, बॉन्ड्स में भी पैसा लगाती है, फिक्स्ड डिपॉजिट भी लगाती है, कमोडिटीज़, तो मतलब एक तरह से डिवर्सिफाइड investment का काम करती है। तो इसलिए इस तरह की कंपनीज की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो लेकिन दोस्तों अभी ये स्टॉक अपर सर्किट में चल रहा है, थोड़ा सा डिप का आप वेट कर सकते हो। इसकी वैल्यूएशन देख लेते हैं, वैल्यूएशन बहुत ही सही है। प्राइस टू बुक रेशियो देख लो 0.68 की है, जबकि इसकी बुक वैल्यू पर शेयर 1.62 की बनती है। तो उसके मुकाबले अभी भी ये जो स्टॉक है डिस्काउंट पे है। ऊपर से प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी लो है, 7.33 की है। इंडस्ट्री की P/E रेशियो देख लो 25 की है। तो इंडस्ट्री के मुकाबले ये स्टॉक बहुत ही सस्ता है। ऊपर से देखो इसकी जो ROE परसेंटेज है बहुत ही बढ़िया हो गई है, 9.51% की है, 10% के राउंड है, नियरली डबल डिजिट के राउंड है। आने वाले टाइम में यदि कंपनी के नतीजे और भी बढ़िया आ जाते हैं तो फिर इस स्टॉक की जो ROE परसेंटेज है और भी इंप्रूव हो सकती है।
तो इसलिए दोस्तों वैल्यूएशन बहुत ही सही है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियल ग्रोथ हेल्दी है और आउटलुक बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, जैसे आपने आपको सारा कुछ समझा दिया है। Investment सेक्टर में, फाइनेंस सेक्टर में आने वाले टाइम में अच्छा डिमांड है, तो इसलिए इस स्टॉक में लास्ट सिक्स मंथ में एक अच्छी रिकवरी आ गई है। कंपनी के नतीजे सही हैं, वैल्यूएशन सही है और इस स्टॉक में एक रिवाइवल देखने को मिल रहा है। तो आने वाले दिनों में दोस्तों ये जो स्टॉक है ये अपने हाईएस्ट लेवल जो के 2.87 का है उसको क्रॉस करने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि यदि इसके नतीजे सही रहे, क्योंकि इसकी जो बुक वैल्यू पर शेयर है वो भी 1.62 की बनती है, तो उसके मुकाबले तो अभी भी ये जो स्टॉक है डिस्काउंट पे मिल रहा है। तो इसलिए दोस्तों आप इस स्टॉक पे फोकस कर सकते हो। कोई भी डिप मिलता है, कोई भी आने वाले टाइम में कंसोलिडेशन होती है, उस टाइम इस स्टॉक को आप एवरेज करके लॉन्ग पोजीशंस कंटिन्यू कर सकते हो। हाँ, शॉर्ट टर्म की पोजीशन से थोड़ा सा बचें, क्योंकि ये सर्किट में चलने वाला स्टॉक है तो आपको छोड़ेगा नहीं, क्योंकि जब ये स्टॉक में लोअर सर्किट लगेंगे तो फिर माल सेल नहीं होगा। तो इसीलिए दोस्तों हम आपको कहते हैं इस तरह के स्टॉक्स में थोड़ा सा अलर्ट रहें, आंख बंद करके पैसा मत लगाएं, किसी के पीछे लग के, किसी वीडियो के पीछे लग के कभी भी आंख बंद करके पैसा मत लगाएं। जब ये स्टॉक लोअर वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा था तो उस टाइम भी हमने वीडियोस बना के आपको राय दी थी। तो इसलिए दोस्तों आप इस स्टॉक पे फोकस कर सकते हो, लेकिन हाँ एवरेज करें, हाँ डिप में बाई करें। सो थैंक्स अगेन दोस्तों, फिर यही कहेंगे दोस्तों, नए आए हो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों इस चैनल में हम बहुत ही रियल इन्फॉर्मेशन आपके सामने पेश करते हैं, क्योंकि दोस्तों कोई चैनल कहते हैं आप इस स्टॉक को बाई कर लो, ये एक रुपये का है, कल को सौ का हो जाएगा, कल को वन थाउजेंड का हो जाएगा। हम ऐसे नहीं कहेंगे, हम यही कहेंगे आप stock market में आओ, निवेश करो, एवरेज करो और अच्छे क्वालिटी के स्टॉक को सही वैल्यूएशन पे निवेश करो। तो इसलिए दोस्तों हम यही कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे भी अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर हमें हमारे साथ जुड़ें और हमारे चैनल के साथ जुड़ें। Thanks again.